हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? दोस्तों, rashtriya ghatnakram जो pratiyogita darpan july 2022, अभी ही जुलाई 2022 का संस्करण आ चुका है। आपको पता है कि एक माह पहले ही, एक माह चलता है ये, मतलब जून में जुलाई का आ जाता है। तो जुलाई में जो rashtriya ghatnakram है ये मई जून का ही घटनाक्रम होता है, जो आगे की परीक्षाओं के लिए उपयोगी होंगी। मतलब current affairs के सेक्शन में राष्ट्रीय न्यूज जो है उसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। तो बिना समय गंवाए शुरू करते हैं। पहला इसका न्यूज है, जम्मू कश्मीर विधानसभा हेतु सीटों का परि पुनर्परिसीमन। पुनर्परिसीमन इसलिए कहा गया है क्योंकि उन्नीस सौ पंचानवे में भी परिसीमन हुआ था उसका, अब फिर से एक बार परिसीमन किया गया है। दोस्तों, आपको पता है अनुच्छेद 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर को तीन भागों में बांट दिया गया था केंद्र शासित प्रदेश के रूप में। जम्मू अलग हो गया था, कश्मीर अलग हो गया था और लद्दाख अलग हो गया था। सरकार ने उस समय वादा किया था कि चुनाव कराए जाएंगे, विधानसभा चुनाव फिर से कराए जाएंगे। तो विधानसभा चुनाव के बारे में चर्चा हो रही है कि इस साल के अंत तक विधानसभा चुनाव कराए जाएंगे। तो उसके लिए फिर से सीटों का परिसीमन किया गया, मतलब कुछ सीटों सीटें निर्धारित की गई कि कहाँ पे कौन सी सीटें होंगी। पहले जहाँ तिरासी सीट थी विधानसभा में 83 सीट्स थी, अब उसको बढ़ा के 90 कर दिया गया है। न्यू कितना हो गया है? 90, मतलब सात सीटों की संख्या बढ़ा दी गई है, जिसमें जम्मू कश्मीर में तो 46 था पहले, उसको बढ़ा के 47 किया गया, लेकिन जम्मू में सीटों की संख्या बढ़ा दी गई है, 37 से बढ़ा के कितना कर दिया गया है? 43। तो पहले 46 था कश्मीर क्षेत्र में, वो सैंतालीस हो गया, और सैंतीस से तैंतालीस हो गया जम्मू के क्षेत्र में। टोटल हो गया 90 सीट। इस अब आप बोलिएगा कि ये जो है परिसीमन आयोग, इसके अध्यक्ष कौन थे, तो इसके बारे में चर्चा हम लोग कर लेते हैं। सेवानिवृत्त सेवानिवृत्त रिटायर्ड जस्टिस न्यायाधीश <clears throat> से फिर से सुनिए, से न्यायमूर्ति रंजना प्रकाश देसाई सर्वोच्च न्यायालय की सेवानिवृत्त न्यायाधीश रही हैं। रंजना प्रकाश देसाई, उनकी अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई थी और उसी कमेटी के आधार पर नया परिसीमन बनाया गया, जो सीटों की संख्या तिरासी से बढ़ाकर कितना कर दिया है? नब्बे कर दिया गया है। इस नए परिसीमन में क्या है, पहले जितनी अनुसूचित जाति के लिए सीटें थी एससी के लिए वो सात थी, वो सात ही रहेगी रिजर्व सीट, और एसटी के लिए सीट नौ सीट एसटी के लिए रिजर्व कर दिया गया है। नौ सीट किसके लिए रिजर्व कर दिया गया है? शेड्यूल ट्राइब, मतलब अनुसूचित जनजाति के लिए। पहले इसके लिए कोई सीट आरक्षित नहीं थी, तो एक बड़ा बदलाव हुआ है।
इसके अलावा दो सीट जो है, दो सीट कश्मीरी विस्थापितों के लिए, जिसमें एक महिला होगी, दो सीट कश्मीरी विस्थापितों के लिए आरक्षित की गई है, जिसमें एक महिला होगी। लोकसभा में पांच सीटें ही रहेंगी, ये तो विधानसभा का बात हुआ। लोकसभा में पांच सीट ही रहेगा जो पहले से था। दो सीट कश्मीर के क्षेत्र में जाएगा, दो सीट जम्मू के क्षेत्र में जाएगा और एक सीट जो अनंतनाग का सीट है, अनंतनाग का सीट का फिफ्टी फिफ्टी परसेंट बंटवारा हो जाएगा जम्मू क्षेत्र और कश्मीर के क्षेत्र में। ये जो परिसीमन आयोग जो बना था उसमें अध्यक्ष कौन थी? रंजना प्रकाश देसाई। इसमें दो अन्य सदस्य थे, मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा व जम्मू कश्मीर के निर्वाचन आयुक्त के के शर्मा। सुशील चंद्रा जो मुख्य चुनाव आयुक्त थे जो उसमें सदस्य थे, और के के चंद्रा जो निर्वाचन आयुक्त जम्मू कश्मीर के हैं उनको शामिल किया गया था इस कमेटी में, जिसकी अध्यक्ष कौन थी? रंजना प्रकाश देसाई। तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है रंजना प्रकाश देसाई, नाम याद रखना। उसके अलावा सीटों की संख्या तिरासी से बढ़ के नब्बे कर दी गई। एसटी के लिए नौ सीट और दो सीट कश्मीरी विस्थापितों के लिए, जिसमें एक महिला हो, वो रिजर्व किया गया। पांच सीट जो है वो जो कि तो रह गई है जो लोकसभा के लिए होगी, जिसमें दो सीट जम्मू क्षेत्र से, दो सीट कश्मीर क्षेत्र से और एक सीट जो अनंतनाग का है वो जम्मू और कश्मीर दोनों में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करीब बटा हुआ होगा। तो ये एक पहला न्यूज़ था। दूसरा rashtriya ghatnakram हमारा है, त्रिपुरा की भाजपा सरकार ने नेतृत्व परिवर्तन किया है। मतलब त्रिपुरा में अब नए मुख्यमंत्री हैं, नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं। पिछले 11 महीने में, लास्ट एलेवेंथ मंथ में चार राज्यों के मुख्यमंत्रियों को बीजेपी ने बदला है। अपने चार राज्य के मुख्यमंत्रियों को बीजेपी ने बदला है, जिसमें पहले तो हम लोग इनके बारे में बात कर ले कि त्रिपुरा में विप्लव कुमार देव के स्थान पर, विप्लव कुमार देव के स्थान पर डॉक्टर मानिक साहा, डॉक्टर मानिक साहा, डॉक्टर मानिक साहा को वहाँ का नया मुख्यमंत्री बनाया गया है। और पिछले 11 महीना में जो अन्य चेंजेज हुआ है मुख्यमंत्री में, उसमें से है उत्तराखंड में तीरथ सिंह रावत को हटाकर पुष्कर धामी, पुष्कर धामी ये उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर बनाए गए, तीरथ सिंह रावत को हटाकर। उत्तराखंड यू के लिखते हैं, ठीक है। उसके अलावा कर्नाटक में, कर्नाटक में बहुत नाटक होता है, राजनीतिक नाटक। बी एस येदियुरप्पा को हटाकर B R Bommai, B R Bommai बी आर बोम्मई को वहां का नया मुख्यमंत्री बनाया है बीजेपी ने। और गुजरात में, गुजरात में विजय रूपानी को हटाकर भूपेंद्र सिंह, भूपेंद्र सिंह पटेल, भूपेंद्र सिंह पटेल को नया चीफ मिनिस्टर या मुख्यमंत्री बनाया है बीजेपी ने। तो ये चार राज्यों के मुख्यमंत्री, ये त्रिपुरा के हैं, का नाम बिल्कुल एकदम कंठस्थ कर लीजिएगा, एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट आएगा ये क्वेश्चन। अब देखिए, भारतीय फुटबॉल भारतीय फुटबॉल की रैंकिंग बहुत नीचे है दुनिया में, और खेल में राजनीति जब घुस जाता है तो निश्चित रूप से ये दिक्कत होती है। खेल का तो खेल गर्त में चला ही जाता है। भारतीय फुटबॉल में भी यही हो रहा है कुछ, तो क्या हो रहा है उसके बारे में चर्चा करते हैं। पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रफुल्ल पटेल जो हैं, प्रफुल्ल पटेल 2009 से ही, 2009 से इसके अध्यक्ष बने हुए थे। किसके? अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष बने हुए थे, 2009 से बने हुए थे। 2020 में इनका तीसरा कार्यकाल पूरा हुआ, 2020 में तीसरा कार्यकाल पूरा हुआ, लेकिन इसके बावजूद बावजूद वो जमे रहे इस पद पर, यह हवाला देकर कि कुछ मामले सर्वोच्च न्यायालय में लंबित हैं, जब तक उन मामलों का निष्पादन नहीं हो जाता है तब तक नया चुनाव नहीं होगा। तो ये मामला बढ़ते बढ़ते चला गया सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश ने, सुप्रीम कोर्ट का क्या जजमेंट आया है? सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति A R Dave, A R Dave, A R Dave की अध्यक्षता में दो अन्य सदस्य, पूर्व चुनाव आयुक्त S Y Qureshi, S Y Qureshi और भारतीय कप्तान, पूर्व भारतीय कप्तान मतलब फुटबॉल के कप्तान भास्कर गांगुली, भास्कर गांगुली की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित की गई जो प्रशासक की भूमिका में रहेगी। यही प्रशासक आगे महासंघ का संचालन करेगी, मतलब अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ का संचालन करेगी और इसी के नेतृत्व में अगला चुनाव होगा। तो प्रफुल्ल पटेल को हटाने का बहुत प्रयास किया गया था और ये याचिका दायर की गई थी दिल्ली फुटबॉल संघ के द्वारा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। ये रक्षा क्षेत्र से जुड़ा हुआ है। स्वदेश निर्मित युद्धपोत सूरत व उदयगिरी, सूरत शहर का नाम है गुजरात में और उदयपुर एक शहर है, तो उदयपुर नहीं हम बोल रहे हैं, उदयगिरी।
सूरत और उदयगिरी दो युद्धपोत, दो युद्धपोत मझ मुंबई स्थित मझगांव डॉक्स लिमिटेड एमडीएल, इस वर्ड को याद रखिएगा हमेशा, मझगांव डॉक्स लिमिटेड पूछ देगा आपसे मझगांव एमडीएल का फुल फॉर्म क्या है, एमडीएल का फुल फॉर्म देगा और चार पांच ऑप्शन दे देगा जिसमें एक ये भी रहेगा, तो आपको ध्यान रखना होगा क्योंकि ये बहुत आजकल बहुत बढ़िया बढ़िया काम हो रहा है यहाँ पे। तो दो स्वदेश निर्मित सूरत और उदयगिरी युद्धपोत जो है उसका जलावतरण किया गया है। ये दोनों युद्धपोत विश्व में तकनीकी रूप से सबसे श्रेष्ठ युद्धपोतों में से एक हैं जो भविष्य के लिए बहुत उपयोगी होंगे। हिंद महासागर और प्रशांत क्षेत्र में को सुरक्षित एवं मजबूत रखने में इनकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होगी। जो इस क्षेत्र में हिंद महासागर और प्रशांत महासागर क्षेत्र में भारत ने जो अपनी पहचान बनाई है उस पहचान को और मजबूत करेगा कौन? सूरत व उदयगिरी। और ये make in India and make for world जो प्रधानमंत्री मोदी की सोच है उसको आगे बढ़ाने का काम किया है। ब्रह्मोस पढ़ देता हूं इसको। जल, थल एवं आकाश में ब्रह्मोस मिसाइलों के अनेक परीक्षण के पश्चात पहली बार एक विस्तारित रेंज वाली ब्रह्मोस मिसाइल ये सुखोई थर्टी बारह मई 2022 को वायुसेना के सुखोई थर्टी एम के आई विमान से किया गया। इस विमान से ब्रह्मोस मिसाइल उन्नत संस्करण, ब्रह्मोस मिसाइल के उन्नत संस्करण का परीक्षण किया गया, जो ध्वनि की गति से लगभग तीन गुना गति से प्रहार करती है। ध्वनि की गति से लगभग तीन गुना अधिक गति से प्रहार करती है। 2.8 मैक है एक्चुअली इसका स्पीड। ब्रह्मोस मिसाइल का नाम सुने होंगे, रूस के द्वारा मिला है भारत को, और ब्रह्मोस नाम पड़ा है ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मस्कोवा नदी, जो मास्को किस नदी के तट पे है? मस्कोवा के तट पे है। तो ब्रह्मपुत्र नदी और मस्कोवा नदी के नाम को मिलाकर बनाया गया था वर्ड ब्रह्मोस। इसी का सफल परीक्षण सुखोई थर्टी एम के आई के द्वारा किया गया है। चलिए अब देश में सड़क दुर्घटनाओं के बारे में बात कर ले, जो बहुत ही चिंता का विषय रहता है। तो वर्ष 2020 में, 2020 का रिपोर्ट है, देश में हुई सड़क दुर्घटनाओं के संबंध में सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय, सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय, ministry of road transport and highway ने रिपोर्ट जारी की है, road accident in India 2020, 2020, road accident in India 2020, जिसमें प्रमुख बातें क्या है कि फैटल जो दुर्घटना 2020 में हुई वो उसमें मरने वालों की संख्या एक लाख इकतीस हज़ार सात सौ चौदह थी। एक लाख इकतीस हज़ार सात सौ चौदह लोगों ने 2020 में अपनी जान गंवाई सड़क दुर्घटनाओं में, जो है 2019 के तुलना में, जो 2019 की तुलना में कम है। तो ये थोड़ी राहत की बात है, 12.6% की कमी आई है, फिर भी एक लाख इकतीस हज़ार कम नहीं है। एक लाख इकतीस हज़ार लोग मृत हुए और तीन लाख अड़तालीस हज़ार दो सौ उनासी, तीन अड़तालीस टू सेवेंटी नाइन, तीन लाख अड़तालीस हज़ार दो सौ उन्नासी लोग घायल हुए, जिसमें सबसे ज़्यादा जो मृत व्यक्ति हैं, मृतकों की संख्या में सबसे ज़्यादा रेशियो 18 से 45 साल के युवाओं का होता है और 18 से 60 जो कामकाजी हैं उनकी संख्या जो है वो सत्तासी पॉइंट फोर परसेंट है। 18 से 45 आयु वर्ग का उनहत्तर परसेंट है। तो युवाओं की ही मौत होती है, इसलिए युवाओं को सावधानी से गाड़ी चलाना चाहिए। दोस्तों, इंडिया के लिए एक और गौरव की बात है, पोप के द्वारा, पोप कहाँ बैठते हैं? वेटिकन सिटी में। वेटिकन सिटी कहाँ है? दुनिया का सबसे छोटा देश, दुनिया का सबसे छोटा देश इटली के अंदर में ही एक देश बना दिया गया है जिसका नाम है वेटिकन सिटी, जो पोप का देश कहा जाता है। वहाँ की आबादी सबसे कम है। वहाँ इनफैक्ट चर्च है जो दुनिया का सबसे बड़ा चर्च है। वहाँ पोप जो भी ईसाई धर्म के बारे में होता है बात, वहीं मुख्य रूप से होता है। वहाँ से जो कुछ प्रबुद्ध लोग रहे हैं जो ईसाई धर्म में संत के रूप में या बहुत महान व्यक्ति रहे हैं, उनको संत का दर्जा दिया जाता है, सेंट का। बहुत कम लोगों को सेंट का दर्जा दिया जाता है। तमिलनाडु के कन्याकुमारी जिले के नट्टलम गांव, तमिलनाडु कन्याकुमारी एकदम मतलब नीचे चले जाइए कि नट्टलम गांव में 1712, 23 अप्रैल सत्रह बारह, 1712 में हिंदू नायर परिवार में जन्मे नीलकांता पिल्लई, नीलकांता पिल्लई, नीलकांता पिल्लई, जिन्होंने अपना नाम बदल लिया था, जो त्रावणकोर महाराज के यहाँ पहले काम भी करते थे और उन्होंने अपना धर्म बदल लिया था, ईसाई धर्म 1745 में अपना लिया था। ईसाई धर्म कब अपना लिया था? 1745 में। 1712 में इनका जन्म हुआ था, 1745 में इन्होंने क्रिश्चियन धर्म अपना लिया था और उसके बाद उन्होंने अपना नाम लेजारूस कर लिया था। लेजारूस, L A Z A R U S, Lazarus. नाम परिवर्तन करके अपना नाम नीलकांत पिल्लई ने क्या कर लिया था? लेजारूस। लेजारूस को कैथोलिक समुदाय में पोप फ्रांसिस, कैथोलिक समुदाय के पोप फ्रांसिस ने वेटिकन सिटी में 15 मई 2022 को सेंट का दर्जा दिया है। किसको दर्जा मिला है? लेजारुस को। लेजारुस का पहला नाम क्या था? नीलकांता पिल्लई। कब जन्म हुआ था? 1712 में। 1745 में इन्होंने अपना लिया था क्या? ईसाई धर्म, और इनकी मौत हो गई थी, इनकी हत्या कर दी गई थी इनफैक्ट सत्रह सौ बावन में। तो पहले इनको धन्य घोषित किया गया था, ब्लेस्ड घोषित किया जाता है, मतलब संत घोषित करने के पहले एक परंपरा चलती है कि क्या क्या उन्होंने किया था, तो पहले इनको ब्लेस्ड घोषित किया गया। उसके बाद जब किसी चमत्कार की, एक भी चमत्कार की पुष्टि होती है कि इन्होंने कोई चमत्कार किया था, तब उस व्यक्ति को सेंट का दर्जा दिया जाता है ईसाई धर्म में। मतलब लंबी प्रक्रिया है सेंट का, सेंट मिलने में। तो सेंट का दर्जा मिलने में जो लंबी प्रक्रिया है उसमें एक खरे उतरे, इन्होंने चमत्कार भी किया था एक, उसी के आधार पर पोप, वेटिकन सिटी के पोप फ्रांसिस ने इन्हें सेंट का दर्जा दिया है। दोस्तों, आज के समय में सोशल मीडिया हो गया या फिर इधर उधर जो लोग खबर पेपर वगैरह बयान बयानबाजी करते रहते हैं, नारा भाषण वगैरह में, जब सरकार के खिलाफ बोला जाता है, किसी व्यक्ति विशेष के बारे में बोला जाता है, मतलब राजनेताओं के बारे में, तो उन पे अक्सर राजद्रोह का मामला चला चला दिया जाता है सरकारों के द्वारा। इस पे रोक लगाने की कोशिश की गई है। कोशिश क्या, इसके बारे में प्रक्रिया प्रारंभ हुई है। तो सर्वोच्च न्यायालय ने एक ऐतिहासिक फैसले के तहत एक सौ बासठ साल पहले का ये कानून जो है राजद्रोह वाला, एक सौ बासठ वर्ष पुराना है, 162 ईयर ओल्ड राजद्रोह कानून या सेडिशन लॉ, राजद्रोह को इंग्लिश में सेडिशन बोलते हैं, राजद्रोह कानून पर अंतरिम रोक लगा दिया है और इस पे सरकार को पुनर्विचार करने को कहा गया है। और जब तक इस पर पुनर्विचार मतलब इसकी समीक्षा नहीं हो जाती तब तक इस पे कोई, इस मामले में कोई एफआईआर दर्ज, मतलब किसी पे एफआईआर नहीं दर्ज होगा राजद्रोह के मामले में, ठीक है। ये आईपीसी की धारा 124 ए जो है वो अब व्यवहारिक रूप से निष्प्रभावी या व निष्क्रिय हो जाएंगी, ठीक है। चलिए, राजस्थान में बाघ अभ्यारण्य, विषधारी अभ्यारण्य जो देश का बावनवा, फिफ्टी सेकेंड, फिफ्टी टू, कौन सा? फिफ्टी टू, देश का बावनवा बाघ अभ्यारण्य घोषित किया गया है। किसको? रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य को। रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य, विषधारी से तो लगता है कि सांप आपका अभ्यारण्य होगा, लेकिन उसको बावनवा बाघ अभ्यारण्य घोषित किया गया है। कहाँ है यह? राजस्थान के रामगढ़ में।
ठीक है, इसको 16 मई को अधिसूचित किया गया। इसके पहले राजस्थान में रणथंभौर, सरिस्का व मुकुंदरा है। बिहार की बात करें अगर तो बिहार में एक ही है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। सबसे ज़्यादा आपको महाराष्ट्र में छः है टाइगर रिजर्व। टाइगर की संख्या बढ़ाने के लिए टाइगर रिजर्व क्षेत्र घोषित किया जाता है। ठीक है, चलिए फिर से हम लोग नौसेना की तरफ चलते हैं, रक्षा क्षेत्र से ही बात है। तो भारतीय नौसेना के लिए Garden Reach Ship Builders and engineer engineers द्वारा गारिच sorry Garden Reach Ship Builders and Engineers, Garden Reach Ship Builders and Engineers, G R S E, Garden Reach Ship Builders Engineers and Engineers के द्वारा L N T Larsen and Toubro company है की सहायता से एक पोत निर्देशक का जलावतरण सर्वेक्षण पोत, नाम क्या है? निर्देशक। सर्वेक्षण पोत का नाम क्या है? निर्देशक का जलावतरण 26 मई 2022 को किया गया। तो आपसे पूछेगा कि किस नए सर्वेक्षण पोत का अभी जलावतरण किया गया, तो उसका नाम क्या है? निर्देशक। किसके द्वारा बनाया गया? तो Garden Reach Ship Builders and Engineers के द्वारा। ये सब नाम में कंफ्यूजन नहीं हो, इसीलिए बार बार इसको हम यू मतलब यूज बोलते रहते हैं ताकि आपके भी दिमाग में बैठ जाए। किसके सहयोग से किया है G R S C? L N T. L N T मतलब लार्सन एंड टुब्रो। एक और महत्वपूर्ण खबर, 34 वर्ष की सेवा के पश्चात I N S गोमती को नौसेना से हटा दिया गया है। 34 वर्ष, 34 ईयर लॉन्ग ईयर तक भारतीय नौसेना में शामिल रही गोमती को हटा दिया गया है। गोमती नाम दिया गया था गोमती नदी के आधार पे, जो लखनऊ गोमती नदी के किनारे बहती है, उसी गोमती के नाम पे इस नौ नौसेना ने इस नाम दिया था इस पोत का, जिसे अब हटा दिया गया। अब इसको गोमती नदी के किनारे ही लखनऊ में गोमती के तट पर इसको स्थापित किया जाएगा संग्रहालय के रूप में। ठीक है, ओपन संग्रहालय रहेगा तो काफ़ी खूबसूरत हो जाएगा गोमती नदी न, मतलब नदी का तट या लखनऊ का जो नदी का तट है। तो यही आपका आज rashtriya ghatnakram का था जुलाई 2022 pratiyogita darpan मैगजीन। और इसके अलावा अन्य मैगजीन में भी अन्य जितने भी प्रतिष्ठित मैगजीन हैं उसके द्वारा कोशिश करेंगे कि आपको क्वेश्चन सारा करा दिया जाए। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताइएगा, अच्छा लगे तो कमेंट करिए, लाइक करिए, दोस्तों को शेयर करिए और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। Okay, bye.